हेलो गईज, वेलकम टू एड़वन कुरन, मैं हूँ आपका दोस्त अश्वी निकमार और मैं आज की इस वीडियो में बन के वरा भाग एक की जो कवीता है अनमोल, तो अनमोल कवीता का भावार्त और उससे सम्मंति जितने भी महतुपूर्ण प्रेश्ण बन सकेंगे, उसको में आज की इस वीडियो में रखने जा रहा हूँ, आई ये वीडियो को शुरू करते हैं, अनमोल, अनमोल का मतलब होता है जिसका कोई मोल ना हूँ, जिससे किसी की तुलना ना की जा सके, अनमोल कवीता के कवी का नाम है धनेंदर प्रवाही, और कवी अपने कवीता के बारे में जानकारी देते हैं, और कहते हैं, माटी कर मोल बहुत है, लाख लाख कर बोल है, मातरी भूमी कर माटी में है प्रान और प्रान अनमोल है, तो इस कवीता का भावार्त हुआ, कि माटी का जो अनमोल, माटी के बारे में कभी कह रहे हैं, कि अपनी देश की मिटी, य अनमोल है लाखों का मोल है उसको लाख लाख का मोल यहाँ पर बताया जा रहा है लाख लाख कर बोल है उसका लाखों का बोल भी कम है इसके लिए तो मातर भूमी कर माटी में है प्रान और मातर भूमी की माटी में ही हमारा प्रान बसा हुआ है और यह प्रान जो है वो अनमोल अगली पंक्ति है नारी देवे जनम जगत के सेकर रूप अनमोल है एहे नारी माय और माय कर दूध परम अनमोल है इस पंक्ति में कभी कह रहे हैं कि जो नारी है वो जन्म देती है जन्म देने वाली होती है और उनकी तुलना किसी से नहीं कि जा सकती है यही नारी मा होती है और मा का जो दूद है वो परम अनमोल है देखे बच्चा जब जन्म लेता है तो पहले उसे मा का दूद पिला जाता है ठीक है यह मा का दूद जो होता है वो अनमोल होता है आपको यहाँ पे मैं कुछ important point बतला दूँ कि मा के दूद में रोगानू नासक एक तत्व होता है जो कि बच्चा जैसे भी जन्म लिया है ना बच्चा को हर प्रकार के खत्रों से बचाता है तो वो जो बचाता है उसका नाम होता है जो एंटीबडी जो मा के दूद में जनरेट होता है उसका नाम है आई जी ए ठीक है current affairs या फिर science के questions में यह पूछे जा करता सकते हैं आपको competition में कि मा के दूध में क्या होता है जो परती-रक्व का काम करता है एंटीबडी का काम करता है ठीक है तो यह आई जी जी जो होता है यही मा के दूध में होता है दुनिया भर मेंтом होल है माइक कॉरा में जै है बोली से अनमूल है देखे यहां पर कूरा और मतलब होता है गोद माप के गोद में जो है वो अनमोल है तो इस पंक्ति में कभी कह रहे हैं कि दुनिया में अनेक बोली भाशा हैं रंग रूप हैं आप देखिए जैसे कि जहारखन में कई भाशाएं पाए जाती हैं जैसे एक्जामपल के लिए अभी हम लोग नाकूरी पड़ रहे हैं खोर्ठा है कुडुक है संथाली है मुंडारी है कुर्माली है पंच परगनिया है ऐसे बहुत सारे लैंग्वेज सिर्फ जारकन में है तो आप अगर भारत वर्ष में देखिए तो कई लैंग्वेज हैं हिंदी है कनड़ा है मल्यालम है तमिल है तेलगू है इसी तरह से जहां जहां पर भी जाईएगा बोली और भासा रंग रंग कर्मा रंग का मतलब है कि भिन भिन तरह के बोली और भाशा आए हैं यहाँ पर जो रंग रंग है उसका मतलब क्या है भिन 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 ठीक है तो दुनिया भार के होल है मतलब दुनिया भार में अलग लग बोली और भाषाएं हैं लेकिन माय कुरा में जे है बोली से अनमोल है लेकिन मा की गोद में मतलब कि मातरी भूमी जहाँ पर आप जन्म लिये हैं तो यहाँ पर कभी क्या कह रहा है कि जो आपकी मातरी भाषा है तो मातरी भाषा का जो कोई मोल नहीं हो सकता है ठीक है लिए भी कह रहे हैं कि जननी जन्म-भूमी का महिमा जहां पर आप ने जन्म लिया आप मात्रि भूमी है उसकी महिमा जो है वह स्वरक से प्हुद स्वरक सर्ग मतलब की सवर्ग से भी बड़ा है तो प्रभुस्री राम लंका पर विजय किये तो लक्षमांजी ने पूछा कि क्यों न यहीं पर रहा जा कितनी सुन्दर है यह स्वरण की बनी हुई लंका है तो प्रभुसरी राम ने लक्षमन जी को जवाब दिया कि जननी जन्म भूमिश्य स्वरगा दपी गिर यशी तो उसका मतलब है लंका सोनी की बनी हुए सुन्दर सी नगरी है यह लेकिन जननी की जो मात्री भूमिश्य है वो स्वरग से भी बड़ी होती है तो जो मात्री भूमिश्य का महत्व बहुत बड़ा होता है यह प्रभुसरी रामायन में लक्षमन को समझाते हैं तो सबसे मदूर आपन बोली निजभासा अनमोल है तो यहाँ पर कभी फिर से कह रहे हैं कि अपनी बोली जो होती है मात्री भाषा जो होती है वो अनमोल होती है तो अगर इस कविता का सार देखा जाए तो कभी इसमें तीन चीजों पर बल देते हुए कहते हैं कि इनका कोई मोल नहीं है इसकी तुलना किसी भी चीज से नहीं की जा सकती है पहला क्या है आ सबसे पहले मा का दूद पिलाया जाता है और उसी मा के दूद को पीने के बाद उसमें ताकत आ जाती है ठीक है तो उसका भी कोई मोल नहीं है मा के दूद का मोल कहीं पर नहीं है ठीक है और तीसरी जो बात सबसे अनमोल चीज है वो है आपकी मातरी भाशा ठीक है जहां पर आ आपकी मात्री भाषा यह अनमोल है तो यह है कवीता का भावार्थ यहाँ पर देखे कुछ सब्दार्थ सब्दार्थ यह हुए है मोल मोल का मतलब होता है दाम जगत जगत का मतलब होता है दुनिया अमोल या अनमोल इसका मतलब होता है जेकर मोल नखे नखे का मतलब यह नही बन सकते हैं उसको MCQ के माध्यम में हम लोग करके देखते हैं तो पहला प्रश्ण है अनमोल कविता के रचनाकार कोन आहे तो आपके अप्शन है धर्मेंदर प्रवाही का रचना अनमोल कोन का भी विधा में आहे आपके अप्शन है अप्शन A गजल, उप्शन B कविता, उप्शन C गीत या फिर उप्शन D गद्य तो इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा उप्शन B कविता अगला प्रश्ण है अनमोल नामक का भी विधा में कभी का के अनमोल मान हैं तो आपके option है option A मातरी भूमी, option B माय करदूद, option C मातरी भासा या फिर option D उपरे देवल सोभे तो इसका correct answer हो जाएगा option D उपरे देवल सोभे कभी मातरी भूमी, माय करदूद और मातरी भासा ये आपके option है option A बेटा, option B बेटी, option C दुनिया या फिर option D छववा तो इसका correct answer हो जाएगा option C दुनिया ठीक है जगत का मतलब क्या होता है दुनिया अगला प्रश्ण है बोली भासा रंग रंग कर दुनिया भार में होल है उपरे देवल पंक्ती में कौन कभीता से लिवल जा option C अनमोल या फिर option D आवान तो इसका correct answer हो जाएगा option C अनमोल अगला प्रश्ण है अनमोल कभीता के अनुसार केकर महिमा सर्वो से बढ़ हके तो आपके option है A मायकरदूद, option B मातरी भाषा, option C मातरी भूमी या फिर option D उपरे देवल कोनों नहीं तो इसका correct answer हो जाएगा option C मातरी भूमी जो है उसका महिमा स्वर्ग से भी बढ़ा है अगला प्रश्ण है अनमोल कभीता के अनुसार के करदूद अनमोल है तो आपके option है option A मायकरदूद, option B गायकरदूद, option C भाषा करदूद या फिर option D उपरे देवल कोनों नहीं तो इसका correct answer हो जाएगा option A तो ये थे अनमोल कभीता से समंधित महत्यपूर्ण प्रश्ण आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है वीडियो आपको पसंद आया तो उसको like कीजे, share कीजे, अपने suggestions कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजे और इसी तरह की वीडियोज पाने के लिए A21 गुरन चैनल को सब सब्सक्राइब कीजे, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए, जय हिन्द!